Namaste and welcome you all to Honest Talks UPSC. So today we will understand the UPSC mains exam. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमें कैसे Previous Year Questions को यूज़ करना है in our preparation, how we have to make our notes. देखो, it is said that UPSC mains is all about syllabus, previous year questions and how well you can consolidate your notes. मतलब जो आपके डेटा है, जो आपके फैक्ट्स हैं, जो आपके नोट्स हैं, उनको कितने वेल आप कंसोलिडेट कर सकते हो और उसको फाइनल एग्जाम तक ले जा सकते हो, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे हम। मैं आपको एक लाइव डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा कि कैसे हमें preparation को आगे ले जाना है, कैसे हमें सिलेबस से एक पॉइंट उठाना है, फिर कैसे हमें Previous Year Questions का यूज़ करना है, कैसे हमें Note Making करनी है ताकि कोई भी डायमेंशन हमारे सिलेबस का ना छूटे। तो आज मैं यही करने वाला हूँ कि चलो एक टॉपिक उठाते हैं, जैसे कि salient feature, sorry just give me a moment, हम उठाते हैं effects of globalisation on Indian society, ठीक है ना। अब ये टॉपिक मैं इसलिए उठा रहा हूँ क्योंकि अभी बहुत से लोगों ने मेंस की preparation नहीं करी होगी, तो मैं कोई अगर ऐसा उठा लूँगा टॉपिक जैसे रीजनलिज्म, तो लोगों को उतना हो सकता है अभी समझ ना आए जिनने प्रिपेयर नहीं करा है, पर एटलीस्ट मैं ये तो मान के चल रहा हूँ कि ग्लोबलाइजेशन का बेसिक मीनिंग तो आपको पता होगा, राइट। तो ग्लोबलाइजेशन क्योंकि मीनिंग हमें पता है तो मैं इसके बारे में डिस्कस कर सकता हूँ। अब देखो यार, इफेक्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन और इंडियन सोसाइटी, अब ये बहुत ही वैसे दिया हुआ है कि इंडियन सोसाइटी में क्या इफेक्ट होते हैं। अब एक तो हो जाता है, चलो एक कोचिंग उसमें लिखा गया है कि इफेक्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन क्या होते हैं इंडियन सोसाइटी में, हमने सात आठ पॉइंट बढ़े और हम आगे बढ़ गए। पर बहुत से बार ऐसा होता है कि कुछ डायमेंशंस होते हैं जिसमें UPSC स्पेसिफिकली फोकस करती है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, इससे इस पर्टिकुलर यूनिट से अगर देखा जाए तो पिछले दस साल में सेवन क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सो पहली बात तो it is one of the most important unit, क्योंकि अगर किसी यूनिट से सेवन क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं पिछले दस साल में, मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इस साल भी पूछे जाएंगे। वैसे भी ग्लोबलाइजेशन अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, बहुत से लोग जो कंट्रीज है वो अब नेशनलिस्ट पॉलिसी वो कर रही हैं, एंटी ग्लोबलाइजेशन की बात चल रही है, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं। सो उसका भी क्या इफेक्ट होगा इंडियन सोसाइटी में, वो भी हमें देखना पड़ेगा, right. So my point is कि Previous Year Question से क्या होगा कि हमें डायमेंशन पता चल जाएगी। तो हमें करना क्या है, हमें करना यही है कि पहले तो हमें सिलेबस से टॉपिक उठाना है, उसके बाद देखना है कि उससे क्या-क्या Previous Year Questions UPSC ने पूछे हैं। जैसे अभी तक हमने देखा है कि UPSC जब भी पूछ रही है वो इफेक्ट्स पूछ रही है ज़्यादातर ग्लोबलाइजेशन के, जैसे effects of globalisation on aged population, तो पहला डायमेंशन मुझे मिल गया। दूसरा positive and negative effects of globalisation on women, ठीक है ना, विमेन का डायमेंशन हो गया, ठीक है ना। उसके बाद कैसे इन्फ्लुएंस करा है कल्चर डाइवर्सिटी को, ये भी कल्चर से ही था तो इसको सेम डायमेंशन में हम रख सकते हैं। सो कल्चर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। उसके बाद relationship between globalisation and new technology, तो न्यू टेक्नोलॉजी के क्या रिलेशनशिप है इंडिया के स्कार्स रिसोर्सेज, ये सब चीज़ें यहाँ पे पूछी गई है, ठीक है। उसके बाद ये दोनों question was half related to globalization and half to the features of Indian society, जैसे local identity, are we losing our local identity to global identity, इसके बारे में हम बात करेंगे, और वर्क फ्रॉम होम इसके बारे में हम बात करेंगे। सो, कैसे हमें कंसोलिडेट करना है इन सारी चीज़ों को, मतलब एक तो जो चीज़ हमारे सिलेबस में दी है उसके बारे में, प्लस इन सारी चीज़ों को भी हमें कंसोलिडेट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो मैं बताता हूँ आपको कैसे। देखो इसके लिए मैं आपको अपने नोट्स दिखाता हूँ और कैसे हमें इसको इनकलकेट करना है ये आपको पता चलेगा। जैसे ग्लोबलाइजेशन तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है यूनिट एट इफेक्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन और इंडियन सोसाइटी। सो ग्लोबलाइजेशन का मैंने पहले बेसिक मीनिंग लिखा हुआ है और बाकी चीज़ें। अब मैंने कुछ इफेक्ट्स ऑफ ग्लोबलाइजेशन की डायमेंशंस मार्क कर ली। कैसे? एक तो मैंने एजुकेशन लिख दिया, economy, women, tribes, environment, elderly people, children, culture. अब मुझे पता है कि देखो एल्डरली पीपल से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, just give me a moment, sorry, हाँ एल्डरली पीपल से क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कल्चर से पूछा जा चुका है, विमेन से पूछा जा चुका है, न्यू टेक्नोलॉजी से पूछा जा चुका है। अब बच कौन कौन से रहे? एजुकेशन से पूछ सकते हैं अगले बार, इकोनॉमी में से कुछ रिलेट करके इंडियन सोसाइटी का पूछ सकते हैं। ऐसा पूछ सकते हैं कि जो बहुत सी कंट्रीज ऐसे एंटी ग्लोबलाइजेशन वो ले रही हैं उसकी इकोनॉमी का क्या इफेक्ट होगा इंडिया पे, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, राइट। उसके बाद एनवायरमेंट से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, चिल्ड्रन, क्योंकि children are also one of the vulnerable section of society, right, इनसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। सो, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें करनी चाहिए। तो पहला काम मेरा क्या रहेगा, कभी भी कोई भी टॉपिक मैं उठाऊं तो पहले मुझे Previous Year Questions को देखना है, उसके बाद पहले उनको प्रिपेयर करना है। जैसे यहाँ पे आप देखो मैंने यहाँ पे वो करा हुआ है, जैसे विमेन का मैंने उठाया, सो विमेन का मैंने सारी चीज़ें लिख रही हैं कि विमेन पे क्या क्या इफेक्ट होंगे, तो बिहेवियरल चेंजेस कुछ हो, हो सकते हैं, ठीक है ना, सोशल इंडिकेटर्स जो होते हैं, ठीक है ना, उसके बाद इकोनॉमिक चेंज क्या होंगे, पॉलिटिकल चेंज क्या होंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे डेटा भी लिखा हुआ है, जैसे ग्लोबलाइजेशन से फीमेल लिटरेसी तो अच्छी जा रही है। अब वहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा था वो क्या पूछा था, पॉजिटिव एंड नेगेटिव इफेक्ट्स, मैंने कंबाइन करके यहाँ पे लिख दिया और ये बहुत ज़्यादा पॉइंट है, ठीक है ना, फिर भी मैंने लिख दिया क्योंकि इतना सारा लिखोगे जब जाके आपको सिक्स टू सेवन पॉइंट्स आप वहाँ पे आ, लिख के आ पाओगे, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने सोशल इंडिकेटर्स में लिखा कि चलो यार लिटरेसी तो बढ़ी, तो this is a positive sign, ठीक है ना, decline in child marriage, this is also one of the positive sign. पर आप फिर एक नेगेटिव भी लिख सकते हो कि भाई अनहेल्दी लाइफस्टाइल भी हो गई बहुत सारी लोगों की, ग्लोबलाइजेशन, काम काम काम, बस घूमना है, काम करना है और हेल्थ पे ध्यान नहीं देना, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है ना। तो बहुत सारी चीज़ें आप जैसे सोशल स्टेटस ऑफ वुमेन, ये आप पॉजिटिव में लिख सकते हो, ऑल्दो नेगेटिव भी जा सकता है कि रूरल एरियाज में माइट भी जहाँ पहले विमेन खेत में काम करती थी वो अगर अब जैसे वहाँ पे टेक्नोलॉजी ट्रैक्टर्स वगैरह आ गए तो बहुत से विमेन अगर उनको सही सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और ये सब ना मिला तो हो सकता है उनका बैकवर्ड स्टेटस भी होते जाए। पर हाँ सोशल स्टेटस मतलब जो एस एन वो देखें होल तो वो पॉजिटिव रहा है, ठीक है ना। विमेन राइट्स के बारे में आप लिख सकते हो, तो ये सारी चीज़ें विमेन की आपने देख ली। पॉलिटिकल भी आप देख सकते हो कि पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन, पंचायती राज ने विमेन रिजर्वेशन दी, दिया हुआ है, ठीक है ना, रिप्रेजेंटेशन, सो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, ठीक है।
उसके बाद और क्या पूछा था हमसे, याद करो Previous Year Question में एल्डरली पीपल, तो एल्डरली पीपल के भी पॉजिटिव और नेगेटिव मैंने अपने नोट्स में इनकलकेट कर लिए। क्या करा मैंने, और देखो this is a 6 page notes, मतलब एक पूरी यूनिट के लिए आगे पीछे मिला के this is a 6 page note, ठीक है ना। 6 पेज नोट्स मतलब आगे ये 1 2 3 4 5 6 ऐसे बस 6 पेज के नोट हैं, और ऐसे यूनिट पे जिससे 7 बार क्वेश्चन पूछ चुके हैं पिछले 10 साल में। सो, बहुत ही कंसोलिडेटेड ऐसे आपको नोट्स बनाने। सो, जैसे आप देख सकते हो तो पॉजिटिव में आप लिख सकते हो कि यार उनकी मेडिकल टेक्नोलॉजी से उनकी ट्रीटमेंट अच्छा हो सकता है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ सकती है, क्योंकि बहुत से आप देख रहे हो कि डॉक्टर लोग आजकल वीडियो कॉल पे ट्रीटमेंट बता देते हैं। नेगेटिव आप बता सकते हो कि they are more prone to scams, ठीक है ना, बहुत सारे, ठीक है ना, इन्फ्लेशन इनको ज़्यादा हिट करेगा क्योंकि they have more expenses, they are elderly people, right. So ऐसे करके आप एल्डरली पीपल का भी आपने देखा कि मैंने कर दिया, ठीक है ना। उसके बाद और क्या पूछा था आप याद करो, ठीक है ना, विमेन का पूछा था हमने वो देख लिया, एल्डरली पीपल का पूछा था, कल्चर का पूछा था। देखो कल्चर का तो मैंने बढ़िया अच्छा सा बना के रखा क्योंकि कल्चर से क्वेश्चन आप बहुत बार मार्क कर सकते हो दूसरी चीज़ों में भी। जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे कल्चर में, कल्चरल इकोनॉमी में मैंने लिखा है ग्रोथ ऑफ सिटीज़, कि by 2050 50% of Indian population will live in cities. Now this you can also link to the urbanisation topic, कि अर्बनाइजेशन का भी आप डेटा आप इसमें यूज़ कर सकते हो, ठीक है ना। तो ऐसे करके मैंने सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि लिव इन कल्चर बढ़ रहा है तो रिलेशनशिप में क्या चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है ना, सोशल चेंजेस क्या आ रहे हैं, ठीक है ना, इंडियन क्यूजीन, लैंग्वेज, सब चीज़ें मैंने लिखा हुआ है। लोग जैसे डिक्रीजिंग मतलब एग्नोस्टिक और एथियस्ट ज़्यादा हो रहे हैं, तो ये सब चीज़ें आप लिख सकते हो। इंटरकास्ट मैरिजेस बढ़ रही हैं, तो ये सब चीज़ें कल्चर से भी हो गई। उसके बाद याद करो एक क्वेश्चन था यहाँ पे, जैसे ये वाला क्वेश्चन था कि relationship between globalisation and new technology, तो इसका क्या हुआ, मैंने बना दिया कि यार स्कैर्स रिसोर्सेज में कैसे हम इसको वो करेंगे, तो इसका भी मैंने पूरा बनाया हुआ है कि देखो जैसे इकोनॉमिक ओरिएंटेड है कि इंक्रीज जॉब अपॉर्चुनिटी है पर लैक ऑफ एडिक्वेट रिसोर्सेज भी हैं, ठीक है ना। उसके बाद जैसे म्यूचुअल यूसेस ऑफ रिसोर्सेज, जैसे इंडियन सऊदी अरेबिया का, ठीक है ना, यूपीआई रूपी में वो करना, तो ये सब चीज़ें मैंने सारी चीज़ें देखो करी हुई हैं, जैसे यूसेज ओरिएंटेड, सेक्टर ओरिएंटेड। तो इस तरीके से पहले मैंने क्या करा, Previous Year Question के जो डायमेंशन थे उसके नोट्स बना दिए, क्योंकि कल को ऐसा कोई ना कोई क्वेश्चन आएगा कि इससे मैं मार्क करके उसको लिख पाऊंगा। उसके बाद मैंने क्या करा, जो अदर डायमेंशंस थे जैसे एजुकेशन, तो एजुकेशन के पॉइंट्स पॉजिटिव और नेगेटिव यहाँ पे लिख दिए, ठीक है ना। उसके बाद इंडियन इकॉनमी में पॉजिटिव नेगेटिव। अब इससे होगा क्या, अगर क्वेश्चन आता है कि जैसे अगर एंटी ग्लोबलाइजेशन उससे इंडियन इकोनॉमी में और इंडियन सोसाइटी में क्या फ़र्क आएगा, तो इसी पॉइंट्स को यूज़ करके आप लिख सकोगे कि चलो अभी तो हमारे पास मोर चॉइसेस थी, पर बहुत सी कंट्री अगर एंटी ग्लोबलाइजेशन वो करेंगे तो हमारे पास चॉइसेस ज़्यादा नहीं रहेंगी, हो सकता है कुछ गुड्स की हमारे पास कमी हो जाए, तो ये सब चीज़ें वो चले जाएंगी, ठीक है ना। वेमेन वाला हमने देख लिया। उसके बाद ट्राइबल से पूछा जा सकता है क्योंकि they are also one of the vulnerable section of society, right. So इससे भी पूछा जा सकता है, तो पॉजिटिव्स देख लिए, नेगेटिव्स देख लिए, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आपने देखी। उसके बाद एनवायरनमेंट का भी देखो, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों मैंने मार्क करा हुआ है, इम्पैक्ट क्या होगा उसमें, ठीक है ना। उसके बाद चिल्ड्रन, चिल्ड्रन भी one of the most important है। तो चिल्ड्रन में एजुकेशन, अब देखो इसी में आप पॉजिटिव नेगेटिव दोनों कर सकते हो कि एजुकेशन पहला तो यार स्मार्ट क्लासरूम्स हैं, ऑनलाइन भी सारी चीज़ें जा रही है, पर सोचो जो लोग ये अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए नेगेटिव भी होगा, उनके लिए एजुकेशन गैप कितना बढ़ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने डेटा भी लिखा हुआ है, ठीक है ना, चाइल्ड लेबर का और इसका, तो इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ बाकी टॉपिक्स में भी। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि इस तरीके से आपको नोट्स बनाने हैं। पहला तो जो Previous Year Questions के डायमेंशंस हैं उनको मार्क कर लिया, दूसरा जो बच रहे हैं टॉपिक जो बाकी डायमेंशंस पूछे जा सकते हैं उनके भी लिख लिया। तो इस तरीके से होलिस्टिकली कवर हो जाता है। अब देखो बाकी जो क्वेश्चंस बच रहे हैं, जैसे are we losing our local identity to global identity. अब आर वी लूसिंग, तो इसका येस भी आंसर होगा, नो भी होगा, दोनों डायमेंशंस आपको लिखने पड़ेंगे। तो इसके लिए आपको इंडियन सोसाइटी के कुछ फीचर्स पता होना चाहिए, तो इसलिए मैंने यहाँ डिस्कस नहीं करा। अब जैसे explore and evaluate the impact of work from home on family relationship, तो इसमें भी आपको पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बताने पड़ेंगे। पॉजिटिव जैसे आप बता सकते हो कि अच्छे रिलेशनशिप हो सकते हैं, लोग वापस अपनी फैमिलीज के साथ रह सकते हैं। नेगेटिव कर सकते हो कि वायलेंस बढ़ सकता है, डोमेस्टिक वायलेंस बढ़ सकता है अगर रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं चले तो। तो ये सब चीज़ें हमें ऐसे करके डायमेंशन करना होता है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि हमें करना ये है कि पहले हमें एक टॉपिक उठाना है सिलेबस से, उसके बाद उसके Previous Year Questions को मार्क करना है। Previous Year Question से क्या होगा, हमें डायमेंशंस पता चल जाएंगी, उसके बाद उनको हमारे, हमें अपने नोट्स में इनकलकेट करना है, फिर देखना है कि बाकी डायमेंशंस क्या बन सकते हैं और फिर उन्हें भी हमें नोट्स में इनकलकेट करना है। सो इस तरीके से अगर आप प्रिपेयर करोगे for your mains each and every ऐसे टॉपिक उठा के, तो अभी आपको लगेगा कि थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है, पर जब आप एक्चुअल MAINS देने जाओगे this will help you a lot. तो I hope आपको समझ में आया होगा the role of PYQs and how you should make your notes. तो thank you so much for listening it so patiently and I will see you the next time.